हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम आप लोगों के लिए शकरकंदी की रेसिपी लाए हैं, जो कि दो दो तरीके से शकरकंदी खाना हम बताएँगे आप लोगों को। दोनों ही तरीका बहुत अच्छा है इसका। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे वन के जी शकरकंदी ले लिया है। इसको हमने धुल लिया है। धुलने के बाद में सूखे कपड़े से साफ़ कर दिया है। अच्छे से इसका पानी भी सूख गया है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, चार शकरकंदी निकाल के एक फ्राई पैन में ऐसे ही बिना किसी पानी के लिड लगा के गैस को एकदम स्लो कर दूँगी और रख दूँगी धीमे धीमे। ये ऐसे ही बहुत अच्छी भुन जाएगी। बाकी की जो बची हुई शकरकंदी है उसको मैं एक कुकर में डाल देती हूँ और एक गिलास पानी डाल देती हूँ और दो सीटी लगा लूँगी। आराम से ये शकरकंदी एकदम से पक जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे लिड हमने लगा दिया है, गैस की फ्लेम स्लो कर दिया है। अब इधर हमने गैस जला के कुकर का भी रख दिया है। तो सबसे पहले तो कुकर में ही सीटी आ गई है। ये शकरकंदी हमारी पक गई है, लेकिन जो फ्राई पैन में रखा है उसमें टाइम लगेगा। तो वो धीमे धीमे जब तक मैं इसका हलवा बनाऊंगी आज शकरकंदी का, तो जब तक मैं इसका हलवा बना के तैयार करूँगी ना, तब तक वो भी शकरकंदी मेरी रेडी हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये इसको मैं सबसे पहले छील लेती हूँ और एक एक करके अभी गरम गरम शकरकंदी जब होती है ना तो अच्छे से छिल जाती है और एकदम गल गई है। और इसके पीछे के पार्ट में फ्रेंड्स एक बाल टाइप का होता है, उसको आप लोग ज़रूर निकाल दीजिए, नहीं तो वो जैसे बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे सख्त सख्त सा अदरक नहीं आता है कोई कोई उसमें ऐसे जाली जाली सी पड़ जाती है, वैसे किसी किसी शकरकंदी में होती है। तो अच्छे से शकरकंदी को छील कर फिर उसके बाद मैं इसको कट कर ले रही हूँ। आप चाहें तो हाथों से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन जब भी मैं इसको भूनूंगी तो ये खुद भी मैश हो जाएगी भूनते समय घी में। तो देखिए फ्रेंड्स, और इसका हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत टेस्टी। इसमें कुछ भी यूज़ नहीं होगा फ्रेंड्स, और चीनी तो बिल्कुल भी नहीं, ना चीनी ना गुड़। ये बिना चीनी और गुड़ यूज करे ही ये शकरकंदी इतनी मीठी हो जाती है हलवा में भुनने के बाद। तो दो चम्मच हमने यहाँ पे डाल दिया है desi ghee फ्राई पैन में, और एक बार घी जब मेल्ट हो जाएगा तो इसमें मैं थोड़ा सा वाइट तिल डाल देती हूँ तड़के में, और बाकी कुछ नहीं पड़ेगा इसमें। और वाइट तिल डालते ही मैं अपने शकरकंदी इसमें जो गंजी है मेरी वो ऐड कर दूँगी। तो आप लोगों के यहाँ किसके यहाँ क्या कहा जाता है इसको, जिसके यहाँ शकरकंदी कही जाती है या गंजी, हम लोगों के मायके में तो गंजी कही जाती थी और ससुराल में इसको शकरकंदी बोलते हैं। तो इसको अच्छे से घी में भून लेंगे और इसका हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए अब इसको अच्छे से ऐसे हम रोस्ट करेंगे। अगर आ, अगर आपको लग रहा है कि ये शकरकंदी मतलब अभी भी टूट नहीं रही है, इसको एक मैसर ले लीजिए और मैसर से भूनते भूनते ही इसको अच्छे से मैश कर दीजिए।
तो धीरे धीरे हम इसको मैश कर लेंगे और मैश करने के बाद आप देखेंगे कि ये एकदम अच्छे से मैश हो गई है और बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लगती है इसमें से जब हम इसको भूनते हैं। भून भी गई है, कलर भी इसका थोड़ा बहुत चेंज हो गया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे दूध और दूध के साथ ही इसमें मैं ये मलाई भी डाल दूँगी दूध की आज, इससे और अच्छा टेस्ट आ जाएगा इसका। बहुत ही हेल्दी हलवा बन के तैयार होता है ये फ्रेंड्स। तो देखिए अब इसी तरीके से मैं हलवा जो है अपना सुखा लूँगी, जितना भी दूध इसमें है वो चलाती रहूँगी, गैस की फ्लेम मैं हाई कर दूँगी इस जगह पे। और चीनी हमको ऐड नहीं करना है, आप चाहें एक चम्मच इलायची पाउडर ऐड कर सकते हैं इसमें फ्लेवर के लिए। और मैं इलायची फ्लावर, इलायची पाउडर जो है थोड़ा सा ऐड करूँगी, लेकिन जो है इसके साथ ही मैं इसमें एक चम्मच मिल्क मेड ऐड कर दे रही हूँ। ये मिल्क मेड भी थोड़ा मीठा होता है, इसमें इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है हलवे में। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा हलवा सूखने लगा है। इसी स्टेज पर अगर हम इसको बंद कर देंगे थोड़ी देर चला के, तो इसके बाद ये हलवा बहुत सख्त हो जाता है। आपको एकदम सुखाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही ये ठंडा होगा एकदम सख्त सख्त सा हो जाता है हलवा ये। तो आप इसी जगह पर देखिए, अब ये बिल्कुल तैयार हो गया है और इसका गैस हमने बंद कर दिया है। एकदम हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है और थोड़ी देर इसको चलाऊँगी, ये जैसे जैसे ठंडा होगा हलवा फ्रेंड्स एकदम सख्त होता जाएगा। बस इतना ही रखिए आप लोग, अगर आप ज़्यादा सुखा देंगे तो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। अब इसको मैं चला रही हूँ इसलिए ताकि ये ठंडा हो जाए थोड़ा सा, तब मैं आपको सर्व करके दिखाऊँ। जब ये ठंडा होता है तो धीरे धीरे जैसे जैसे ये ठंडा होगा फ्रेंड्स, वैसे वैसे ये टाइट होता जाएगा। तो ये देखिए बहुत टेस्टी हलवा हमारा बन के तैयार है। ये देखिए ठंडा हो गया और टाइट हो गया। अभी भी गर्म है थोड़ा, जैसे जैसे ठंडा होगा ये बिल्कुल सख्त हो जाता है। अगर दोबारा गर्म करूँ तो इसको दूध डाल के गर्म करना पड़ता है। तो चलिए प्लेटिंग करते हैं। हलवा हमारा एकदम तैयार है, बहुत टेस्टी हलवा। ज़्यादा कुछ इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है, मैं तो इसको ऐसे ही खाऊंगी। थोड़ा सा पिस्ता ऊपर से जो है बारीक बारीक चॉप कर लिया है मैंने, उसको ज़रूर जो है छिड़क दूंगी इसके ऊपर। और ये लीजिए एकदम इसमें जो है हलवे में जो शकरकंदी का हलवा है इसमें चार चांद लग गया है। बहुत टेस्टी हलवा बनके एकदम तैयार हुआ है। तो आप भी ट्राई कीजिए एक बार और ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि ये विंटर में स्पेशल होती है हमारी शकरकंदी, विंटर में मिलती है, तो हमें ज़रूर हलवा बना के खाना चाहिए। हर चीज़ हमको सीज़न के अकॉर्डिंग। तो बताइए आपको कि आपको हमारे इस हलवे की रेसिपी कैसी लगी।
अगर अच्छी लगी तो कमेंट करके बताइएगा कि जो है हमें और क्या इसमें डालना चाहिए था या आप कैसे बनाते हैं। तो एक रेसिपी तो हो गई, दूसरा हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, जब तक मैंने हलवा बनाया तब तक हमारी शकरकंदी एकदम पक्के रेडी हो गई है। आप चाहें तो इसको ऐसे ही फ्राई पैन में भून लीजिए। अब हम लोगों के पास आग तो अवेलेबल नहीं है। तो ये देखिए कितनी अच्छी जो है शकरकंदी हमारी भुन के तैयार हो गई है। ये देखिए अंदर से एकदम भुन गई है, भाप निकल रहा है। बस इसको छील लीजिए और ये तो इतनी मीठी लगती है, हमको तो ऐसे ही अच्छा लगता है खाना। तो मैं हमेशा फ्राई पैन में ऐसे रख देती हूँ ढक के दस पंद्रह मिनट के लिए और आराम से धीमी धीमी आंच पर तावे पर रख दीजिए, आराम से ये पक जाती है। और ऐसे खाने में बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो आप लोग हमें बताइएगा कि आपको हमारी ये दोनों जो तरीके हैं शकरकंदी खाने के, ये कैसे लगे? आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा? आप उस तरीके से शकरकंदी को खाइए। तो इसकी भी प्लेटिंग करके हम आपको दिखा देते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को Subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक और share कीजिए। इसी तरीके से नई नई रेसिपी हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं एक नई रेसिपी में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care friends.